लड़ी स्टार्ट सवापती महोदे ये सब्द मेरे नहीं है बलकि राष्ट पिता के हैं जो लोग आज सरकार में बैठ हुए हैं क्या वे अपने दिल में सोचेंगे कि यह देश द्रोह शब्द बालकों को अंग्रेजी पढ़ाने के लिए राष्ट पिता का कहा हुआ है आज 44 वर्ष देश को स्वतंत्र हुए हो गए हैं लेकिन राष्ट पिता की इस बात पर आज तक ध्यान नहीं दिया गया है अंग्रेजी भासा को पढ़ाना क्यों बंद नहीं किया गया और उसको दैनिक कार्जों में क्यों परियोग में लाया जाता है मैं इस बात को कई बार इस सदन में कह चुका हूँ और मैंने इस विधान परिशत की नियामा वली में एक साल पहले एक संसोधन भी रखा था आग्य है कि वह संसोधन साल भर से इस सदन में प्रस्तूत नहीं हो सका मेरी अपनी राय है कि कम से कम दैनिक कार्जों के लिए यदि शरकार अंग्रेजी भासा पर बंधन लगा दे तो बहुत अच्छा हो और जो यह अनुसासन हीनता है वह भी शमाप हो जाए शवापती महोदे जैसा कि मेरे मित्र ने कहा लड़कों के माता पिता अंग्रेजी का प्रयोग करते हैं और उनके शिक्छक भी उसका प्रयोग करते हैं फिर बालकों पर उसका प्रभाव क्यों नहीं पड़ेगा मैं उनसे सहमत हूँ कि बालकों में नकल करने की आदत होती है जैसा वे अपने बड़ों को करते देखते हैं वैसा ही वे करते हैं अगर हम कोई बुरा काम करेंगे तो उसका प्रभाव बालकों पर जरूर पड़ेगा आप देखेंगे कि जिस मनवरित्ती के माता पिता और शिक्छक होते हैं उसी प्रकार के बालक भी होते हैं हम दूसरों को तो परामर्श दे देते हैं लेकिन स्वेंग उस पर अमल नहीं करते इसके साथ ही साथ हमको सिक्छा पनाली की ओर भी ध्यान देना है सिक्छा के जिन तरीकों को आज कल अपनाया जा रहा है वे वास्तव में लावकारी नहीं हैं सरकार की ओर से इस प्रकार का आदेश होना चाहिए कि 14 वर्स कम बालकों को अपनी मातरी भासा में ही सिक्छा दी जाएगी और धैनिक कार्जों में भी अंगरी जी का प्रयोग नहीं होगा इस प्रस्ताव में अनेक महत्वपुर्ण बातों की और ध्यान दिलाया गया है मैं समस्ता हूं कि जब माननिय मंत्री जी इसका उत्तर देंगे तो कह देंगे कि हम बहुत सी बातों पर अमल कर रहे हैं लेकिन मैं समस्ता हूं कि उन पर कोई अमल नहीं हो रहा है शभापती महोदे आज हमारे देश में जो उपर से लेकर नीचे तक सिक्षा दी जा रही है उसमें व्यवस्था ही एक कारण है जिसकी वजह से सिक्षा का अस्तर गिर्ता जा रहा है मेरा अपना विचार है कि जो सिक्षा पनाली है और जिस रूप में सिक्षा दी जा रही है वही अनुशासन हींता का भी कारण है अपने देश और प्रदेश में हर एक की अपनी अपनी भासा है और वह बालक जो इस देश में पैदा हुआ है जो अपनी मात्री भासा की गोद में पला है उसको यदि अपनी मात्री भासा में ही सिक्षा दी जाए तो मेरा ख्याल है कि सिक्षा का अस्तर ठीक हो सकता है जो सबसे बड़ी भूल और कमी सरकार के द्वारा दी जाने वाली सिक्षा के संबंध में हो रही है वह यह है कि बालक की मात्री भासा में सिक्षा ना देकर उसको उस भासा में सिक्षा देने की जो हमारे देश या प्रदेश की भासा कभी रही ही नहीं। मेरा अभिप्राय विदेशी भासा अंग्रेजी से है। मैं यह मान कर चलता हूं कि जब से यह भासा इस देश में आई है। चाहे वह किसी कारण से आई हो इसे आप भी और इस माननिय सदन के सदस्य भी जानते हैं कि उससे बुरे परिनाम ही निकले हैं। कोई भलाई नहीं हुई है। इस देश को जो हानी हुई है वह किसी से छिपी नहीं है। हम देख रहे हैं कि हमारे यहां जितना फैसन बढ़ रहा है और जितनी वेश भूसा बिगड़ रही है वह सब अंग्रेजी भासा के ही कारण है। जिस समय यहां पर अंग्रेजी भासा राज्य था अक्सर यह देखने को मिलता था कि वे लोग जो खास करके किसी ना किसी तरह से सरकारी पक्ष के ही होते थे। अंग्रेजों से मिलने के लिए जाते शमय अंग्रेजी वेश भूसा का ही प्रयोग करते थे। परन्तु यह इस परदेश और इस देश का दुर्भाग्य है कि अंग्रेजों का राज शमाप्त हो जाने के बाद भी लोग उनकी वेश भूसा को पहनते चले जा रहे हैं इससे जो प्रभाव हमारे देश के फैसन पर पड़ा उससे लाव के बजाय हानी ही हुई है और हो भी रही है मेरा ऐसा खयाल है कि अंग्रेजी वेश भूसा से इस देश को बहुत हानी हुई है विदेशियों के भारत में आने और लूट ले जाने से उतनी हानी नहीं हुई जितनी की कास्तकारों को सरकारी लगान का बकाया अदा करने के लिए अपने घरों के जेबर बेचने पर रहे हैं अगर मील मालिकों के पास कास्तकारों की बकाया अदाईगी के लिए पैसा नहीं है तो व्यवस्था करें अध्यक्ष महोदे मैं आपको एक और बात बतलाना चाहती हूँ और वह यह है कि क्रिशी विभाव को योजना आयोग ने बहुत गलत रास्ते में बिठा दिया है उन लोगों के पास लड़ने के लिए दम नहीं है और देश में खाद्यान का उत्पादन बढ़ाने के लिए जो योजनाएं चाहिए और उनके लिए जो धनरासी चाहिए वे उनको पूरी तरह मंजूर नहीं करा पाते हैं क्रिशी विभाव तो जमीन की तरह आधार होता है और उसी पड़ देश के लिए पड़ियाप अन्य पैदा करने का महान भार है इसलिए यह बहुत जरूरी है कि अधिक अन्य पजाने के मार्ग में जो भी आवश्यक कदम यह विभाग उठाना चाहे उसमें किसी तरह की रुकावट ना हो बहुत सी हर्टालें हो सकती हैं मजदूर काम से बड़ी हो सकते हैं लेकिन किसी भी हालत में वे खाने से बड़ी नहीं हो सकते अब हम देखते हैं कि मीलों और कारखानों में हर्टालें हो जाती हैं चुट्टी हो जाती है तो आम काम के दिनों की अपेक्छा लोफ उन दिनों में ज्यादा खाना खाते हैं ज्यादा दावतें करते हैं आज यह हमारे लिए गंभीर चिंटा का विशे है कि हमारा अन्ड का उत्पादन उस गती से नहीं बढ़ रहा है जिस गती से हमारी खपत बढ़ती जा रही है सरकार तथा इस मंत्राले के लिए यह समस्या एक बड़ा सिरदर्द पैदा कर रही है हर एक विभाग में बड़े बड़े अफसर बैठे हैं और हजारों रुपिये की लंबी लंबी तनख्वाहें ले रहे हैं लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उनका दिमाद कारजाले की फाइलों और कागजों में लगा रहता है